नमस्कार, बहुत स्वागत है, देख रहे हैं आयुष्मान भव। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. दिनांक 10 दिसंबर दिन गुरुवार है। आज 10 दिसंबर की तारीख जिन जिन नक्षत्रों को टच की है, हस्त और चित्रा, उन नक्षत्रों के अनुसार, कन्या तुला नक्षत्र तुला राशि के अनुसार आपके लिए आने वाला पूरा साल कैसा बीतेगा इसकी जानकारी लेकर के उपस्थित हुआ हूं। चलिए सबसे पहले तो आप सबको जन्मदिन की बहुत सारी शुभकामनाएं और बधाइयां। आज जिनकी मैरिज एनिवर्सरी है उनके लिए भी हमारी तरफ से बिग हैंड। आप सब खूब स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपने आप को आगे लेकर के चलें, ऐसी हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं। शिक्षा से लेकर के सब कुछ आप तक हम पहुंचाने जा रहे हैं, तो शुरुआत सबसे पहले शिक्षा से ही। पढ़ाई के मामले में दिनांक 10 दिसंबर को पैदा हुए लोगों के लिए अवसरों के अंबार लग जाएंगे। बहुत सारे मौके आपके पास ऐसे आएंगे जिनसे आपको बहुत मजबूती प्राप्त होने वाली है। इन अवसरों का लाभ आपको बहुत अनुकूलता से मिलेगा, बहुत सकारात्मकता से मिलेगा, बहुत शुभता से मिलेगा। इन अवसरों का फायदा आप हर कीमत पर, हर कदम पर पाएंगे। बोर्ड का एग्ज़ाम हो या कहीं नई जगह का एडमिशन, कोई एग्ज़ाम दिया हो उसका रिजल्ट हो या बाहर जाकर के पढ़ाई करना, सितंबर से लेकर के दिसंबर तक का समय आपके लिए जैसे मुंह मांगी तकदीर और तस्वीर लिख देगा। व्यापार की बात करें तो बिजनेस की स्थिति थोड़ी सी डामाडोल होगी। व्यापार बहुत अच्छा नहीं चल पाएगा। कुछ परेशानियां, व्यापार में कुछ दिक्कतें दिसंबर से शुरू होंगी, जनवरी फरवरी तक जाएंगी। मार्च में बोर्ड, लोन आदि का पास हो जाना आपको खुशी देगा। अप्रैल मई आपके लिए तमाम रास्ते खोलेगा। जून जुलाई मुश्किलों का हल निकालेगा। अगस्त सितंबर में बिजनेस के लिए बाहर का टूर लगेगा। अक्टूबर शुभता देगा। दाम्पत्य जीवन की बात भी करेंगे, लेकिन पहले प्राइवेट सेक्टर। प्राइवेट सेक्टर में कुछ मुश्किलें आपके दोस्तों की वजह से आएंगी। षड्यंत्र के शिकार होंगे, नौकरी छोड़ने का मन करेगा। मार्च का महीना बहुत मानसिक तनाव देगा। अप्रैल मई कहीं मकान आदि में निवेश कर सकते हैं। जून जुलाई शादी की बात फाइनल हो सकती है, तो वहीं अगस्त सितंबर फ्लैट आदि की बुकिंग भी करवा देगा। अगस्त में या फिर अक्टूबर में आप वाहन सुख के लिए भी कदम बढ़ा सकते हैं। सरकारी क्षेत्र की बात करें तो प्रमोशन के चांसेस जनवरी और मार्च में है। सितंबर अक्टूबर भी थोड़ा बहुत सकारात्मक फल देने की तरफ इशारा करता है। जून जुलाई आपके लिए मुश्किलें पैदा करेगा। मनचाहे स्थानांतरण की बात भूल जाइएगा, कहीं गलत जगह आपका ट्रांसफर हो जाएगा। परिवार से दूर होने की संभावनाएं भी बनती हैं।
जनवरी में और जून में थोड़ा बहुत षड्यंत्र के भी शिकार हो सकते हैं। लेन देन बहुत ध्यान से करें। दाम्पत्य जीवन की स्थिति आपके पक्ष में है। मैरिड लाइफ में किसी तरह की समस्या हमें नहीं दिखाई देती। मैरिड लाइफ बहुत बैलेंस्ड रहेगा, खासतौर पे संतान का पक्ष। बच्चों को लेकर के आप बहुत अच्छे से मैनेज करेंगे। संतान को लेकर के आपके पास बहुत सारा विकल्प होगा। संतान के लिए किसी तरह की चिंता नहीं आनी चाहिए। दाम्पत्य जीवन में पति पत्नी के बीच जो दुराव आया था वो दुराव भी दूर हो जाएगा। पति पत्नी के साथ मोहब्बत का रिश्ता बहुत सकारात्मक स्थिति में आएगा। हर प्रकार की शुभता बन जाएगी। हर प्रकार से आपके लिए सकारात्मकता आएगी। हर प्रकार से आप अपने आप को उन्नतिशील पाएंगे। लाभ के अवसर बनेंगे। तमाम तनाव से बाहर निकलेंगे आप। लव लाइफ आपके लिए एक अनुकूल परिस्थितियां पैदा कर रहा है। शादी की चर्चा मार्च में, जून में और अगस्त में कर सकते हैं। अगर आप सिंगल हैं तो फरवरी और जून आपके लिए किसी न किसी का आपके जीवन में आगमन दर्शाता है। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम और हड्डी की दिक्कत बहुत ज़्यादा रहेगी। बाकी किडनी और लीवर से संबंधित समस्या भी अचानक से शुरू हो सकती है। खासतौर पे बासठ तिरसठ वर्ष वाले लोगों के लिए विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। क्या उपाय करना चाहिए आपके लिए? आपको कैसे दुर्घटना की बात करें तो मार्च और अगस्त और अक्टूबर। क्या उपाय करना चाहिए हम आपको उपाय बता देते हैं। कुछ बच्चों की शिक्षा में मदद कर दीजिएगा और तीन बरगद के पौधे, बनियन ट्री, कहीं पब्लिक प्लेस पर अपने हाथों से लगा दीजिएगा। तीन बच्चों को खिलौने का उपहार दीजिए और दो कन्याओं की शादी में मदद करिए। ये दो उपाय आपके लिए हैं जो आज इनकी शादी की सालगिरह है। थैंक यू सो मच आपके इस प्यार के लिए। 16 दिसंबर तक आप हमसे गाजियाबाद मिल सकते हैं, 17-18 दिसंबर इंदौर में मिल सकते हैं और 20-21 दिसंबर मुंबई में। अपॉइंटमेंट के लिए आपके सामने जितने भी नंबर फ्लैश हो रहे हैं किसी पर भी व्हाट्सअप कर दीजिएगा कि आपको कहाँ मिलना है। चलते हैं। थैंक यू सो मच. नमस्कार।